मथुरा के हाईवे थाना क्षेत्र की शंकरपुरी कालोनी में दो माह की बच्ची की मौत हो गई। वहीं इलाके में 25 बच्चे बीमार हैं। मृतकों और बीमार बच्चों के परिजनों का आरोप है कि स्वास्थ्य विभाग की ओर से आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चों का टीकाकरण किया गया था। उसके बाद बच्चे बीमार हुए और एक बच्ची की मौत हो गई। स्वास्थ्य विभाग की संयुक्त टीम मामले की जांच में जुट गई है। मृतका के पिता ने एएनएम के खिलाफ तहरीर दी है।
क्या नाम है तुम्हारा?
नीरज नाम है सर।
नीरज, शंकरपुरी में रहते हो?
हाँ जी।
तो क्या हुआ था?
वो टीका लगवाया था उसके, वो टीका लगते ही घंटा भर पीछे वो ख़त्म हो गई वहीं बुला ली।
आपने कोई सूचना क्यों नहीं दी किसी सरकारी हॉस्पिटल में या किसी पुलिस को?
सूचना क्या, मैं आंगनबाड़ी के पास गया था, मैं कि पड़ोसी से बात करके तो उसने बोला था कि तुम किसी की बातों मत आना और तुम अपने बच्चे को दफनाओ और जिसका जितना कर्जा आ रहा था तो वो चली गई, अब तुम मत करो उसको जल्दी वो दफना दो, क्रियाक्रम कर दो।
हम्म। तो दफनाने की जल्दबाजी किसने करवाई थी?
आंगनबाड़ी वाले ने करवाई थी।
आंगनबाड़ी ने?
हाँ जी, मंजू नाम है उसका, मैं उसके मुंह पे बोल सकता हूँ।
कहाँ के, यहीं की आसपास की रहने वाली है?
हाँ जी, की रहने वाली है इसी नगरा की। उसने बोला था किसी की बातों में नहीं आना है और तुम उसका क्रियाक्रम कर आओ जल्दी से जाके।
हम्म।
हाँ, मुझसे बोला था उसने।
तो आपने इतनी जल्दबाजी क्यों की फिर?
और गुरुजी मुझे कोई जानकारी नहीं थी और मैं उसने सब मना कर दिया था, किसी को कुछ नहीं बोलना, तुम तो अपना क्रियाक्रम कर आओ बच्चे का।
कोई पुलिस को कोई सूचना वगैरह किसी बच्चे का?
हाँ, जितनी उसकी आ रही थी उतना उसका कर्जा था, वो चली गई और उसको कर आओ, किसी की बातों में मत आना।
कितनी बड़ी बच्ची थी?
दो महीने की थी।
दो महीने की।
हाँ जी।
वहीं मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने मौके पर पहुंचकर बच्चों की तबीयत को देखा और जिन बच्चों की मौत हुई उनको पोस्टमार्टम की भी बात कही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ कहा जा सकेगा।
शंकरपुरी कॉलोनी में कुछ बच्चों की तबीयत बिगड़ी है। स्थानीय लोगों का कहना है कि वहाँ पर टीकाकरण हुआ था, इसके चलते ये बिगड़ी है। क्या कुछ कहेंगे?
बृहस्पतिवार को नियमित टीकाकरण का सत्र आयोजित किया गया था। उसमें ये बच्ची है चंचल, दो माह की बच्ची है, इनके पिता का नाम नीरज है। इस बच्ची को भी पेंटावन पेंटावेलेंट की वैक्सीन दी गई थी और इस बच्ची के साथ साथ ग्यारह और बच्चे थे जिनको पेंटावेलेंट की वैक्सीन दी गई थी, फर्स्ट डोज, सेकंड डोज और थर्ड डोज। इस बच्ची के माता पिता का कहना है कि शुक्रवार की सुबह बच्ची के नाक से और मुंह से खून आया, उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। बेहतर ये होता है कि उस समय अगर कहीं इनको संशय था कि टीकाकरण से या किसी वजह से डेथ हुई है तो पोस्टमार्टम कराना चाहिए था, लेकिन पोस्टमार्टम बगैर कराए उन्होंने बच्ची को दफना दिया। आज जब हम गए तो बाकी बच्चों को भी देखा, सारे बच्चे स्वस्थ हैं। मैंने स्वयं पाँच छः बच्चों को तो मैंने देखा। वहाँ कैंप भी आयोजित हो रहा, मेरे बाल रोग विशेषज्ञ भी वहाँ भेज दिए हैं और सारे बच्चे स्वस्थ हैं।
इस बच्ची की जो मृत्यु हुई है उसका दुख है, अत्यंत दुख है और यदि पोस्टमार्टम हो जाता तो स्थिति स्पष्ट हो जाती, लेकिन ये शत प्रतिशत रूप से निश्चित है कि टीकाकरण से कोई भी मृत्यु नहीं।
फिलहाल मृतका के पिता ने एएनएम के खिलाफ तहरीर दी है। पुलिस भी अपने स्तर से जांच में जुटी है। Punjab Kesari टीवी के लिए मथुरा से मदन सारस्वत की रिपोर्ट।